गुंजन शिखर से डरते डरते हुए ये पूछ ही रही थी, शिखर जी, क्या इस घर में ये सब अलाउड है? कि तभी पीछे से घर के दरवाजे के खड़कने की एक और आवाज़ आती है और सब मुड़कर देखते हैं तो शिखर का दोस्त सैम था। सैम भी रंग में रंग घोलने घर के अंदर झूमता सा चला जा रहा था।
ए जरा सा झूम लूँ मैं, अरे नारे नारे ना, ਸਾਡੇ ਨਾਲ रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मजे कैश ओ कैश। क्यों पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है, क्या बोलती क्या चीज है पैसा, क्या बोलती।
और बेबड़ा सैम गुनगुनाता हुआ गुंजन के सामने आकर खड़ा हो जाता है।
अरे लालची, तू यहाँ खड़ी है, मेरे पैसे लेने आई है? हट हट, मैं नहीं दे रहा तुझे पैसे मेरे। साइमन गो बैक, अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत माता की जय।
और बेबड़ा सैम तो भारत की आज़ादी के नारे ही लगाने लगा था।
अरे अरे मेरे लाल, भारत तो कब का आजाद हो चुका है। अभी तो इस पंद्रह अगस्त पर चौक पर झंडे को सलामी दे रहा था तो। <laughs> गुंजन जी, लगता है इसकी थोड़ी ज्यादा हो गई। आहिस्ता बोल बे, बड़े लोग उठ गए तो पार्टी का मजा किरकिरा हो जाएगा।
ए शिखर, ये तूने पार्टी में नाचने के लिए लड़की बुलाई है क्या? ए हसीना, मैं तो मूड बनाने को तैयार हूँ, चल तू भी जरा कमरिया मटका कर मेरा मूड बना देना।
गुंजन सैम की ऐसी बातें सुनकर सहम जाती है। तभी शिखर सैम के मुँह को दबोचकर उसे अंदर ले जाने लगता है।
अरे चुप हो जा मेरे बाप, चुप हो जा।
अबे यार, तू क्या लड़कियों के सामने हवा बना रहा है? मैं तेरा बाप थोड़े ही हूँ, तू तो पहाड़ी है और मैं कभी पहाड़ों में गया ही नहीं, ना ही तेरी मम्मी कभी इधर।
Shut up, now you are crossing your limits.
Shikhar Sam को कमरे में फेंक देता है।
वो गुंजन जी, एक नींबू ला दीजिए, लगता है इस गधे का मुंह नींबू ठूस कर बंद करना पड़ेगा।
गुंजन अजीब सा मुंह बनाकर किचन की ओर चली जाती है। वो मुड़ ही रही थी कि ठीक उसके पीछे पटाखड़ी सी जूली खड़ी थी और उसे अजीब तरह से घूर रही थी। हम्म, ऐसा तो कुछ नहीं है तुझमें कि शिखर तुझसे इम्प्रेस होगा। बहन जी सी तू, चाल तेरी झिंगुर सी। जी के अलावा बोलना तुझ पे आता ना, तू आशिकी लड़ाएगी शिखर से, हैं? तू लप्पू सी शक्ल की। ये सब आप क्या बोल रही हैं? <laughs> अरे डॉली, ये तो ये भी नहीं समझी। और मैं सोची थी कि कहीं सच में इस मीना कुमारी के अंदर शिखर ने कुछ ऐसा वैसा तो नहीं देख लिया जो इससे प्यार कर बैठा हो। जी आपको मुझसे क्या चाहिए? एक जी आगे लगाती हो, एक जी पीछे लगाती हो, इतनी जी लाती कहाँ से हो? हाँ, <laughs> कहीं किसान की बेटी तो नहीं जो सारा जी खुद ही उगाती हो। <laughs> वाह डॉली, क्या बोली तुम। तभी वहां शिखर आ जाता है।
किसान नहीं, गुंजन जी तो टीचर की बेटी हैं। अरे टीचर से अच्छा तो कोई कारोबार ही नहीं। दो चार चीज रटकर बच्चों को पढ़ाकर बिना कुछ खर्चे बस पैसा कमाते रहो, वो भी सारी उम्र। <laughs>
गुंजन को शिखर की बात का बेहद बुरा लगता है। टीचर क्या होते हैं ये आप सब शायद समझते भी नहीं हैं। जानते हैं, एक माँ भी एक टीचर होती है। बच्चे की पहली टीचर, बच्चे का बोलना सीखना उसका पहला सबक होता है जो उसे अपनी माँ से मिलता है। और शिक्षक के बारे में आप जानते ही क्या है? आज तक जो सीखा है ना आपने, ये अंग्रेजी के चार शब्द चपट चपट कर जो बोल रहे हैं, अगर कोई शिक्षक ना सिखाता तो ना बोलने के काबिल नहीं बनते। और माँ अगर पैदा होते ही कह देती ना कि जाओ मैं तुमको बोलना सिखाऊंगी ना, ना उठना ना बैठना ना चलना, तो आज आप सब यूं मेरे सामने खड़े ही नहीं होते। जी हाँ, शिक्षक की बेटी हूँ इसलिए नजरें झुकाए रखना भी जानती हूँ और नजरें उठाकर बात करना भी। इज्जत देने के लिए जी लगाना भी जानती हूँ और इज्जत छीनने के लिए वही जी हटाना भी जानती हूँ। अगर खुद को मिली शिक्षा का मान नहीं रख सकते तो कम से कम अपनी जो पहली शिक्षक माँ है उनके अस्तित्व का तो मान रख लीजिए। और हाँ शिखर जी, ये लीजिए नींबू, वो बाबा ने मुझे दांत खट्टे करना हमेशा सिखाया है। गुंजन के मुंह से निकली बोली से सबका मुंह खुला रह गया था। भीगी बिल्ली जो कोने में दुबकी हुई थी आज उसने पंजे खोले थे और गुंजन पलट कर जाने लगती है, तभी उसके कानों में हंसी की आवाज पड़ती है। <laughs> अरे यार शिखर, यहाँ कोई स्टेज लगाओ और मैडम को स्पीच देने के लिए फर्स्ट प्राइज दो। अरे मैडम, तुमको लप्पू क्या बोल दिया, तुम तो हम ही को लप्पू समझने लगी। मैं तो अभी भी बोलूंगी। <laughs> बिगाड़ क्या लेगी, क्या बिगाड़ेगी? चल अब सुन, हे यू, तुझसे कह रही हूँ, हमारी मेहमान नवाजी करने के लिए रखा है तुझे। क्यों शिखर? चल अब आइस ला, जा आइस लेके आ। गुंजन रिएक्ट ही नहीं करती है। एक अबारन आइस लाना, बर्फ बोलकर देख तो हिंदी मीडियम की होगी ना, तो शायद समझ नहीं आ रहा होगा। <laughs> शिखर तुम बोलो, शायद तुम्हारा कहा माने।
ओ कम ऑन गुंजन जी, ले आइए ना थोड़ी सी बर्फ, क्या हो जाएगा? प्यासे लोग थोड़ा सा नशा कर लेंगे, आप भी लगा लीजिएगा लिटिल लिटिल।
गुंजन बेचारी बाहर आती है तो प्रतीक को फोन करती है। प्रतीक उसका फोन नहीं उठाता तो वो मनिका के पास जाती है। माँ जी, वो नीचे किराएदार, वो पार्टी शराब। मनिका नींद में ही उस पर झल्लाकर दरवाजा उसके मुंह पर दे मारती है। अरे फोकटी, वो तो किराया दे रहा है, तो जो उसके जी में आए उसे करने दे, पर तू क्या दे रही है हमको? कुछ दे नहीं सकती तो उसकी खातिरदारी ही कर दे, करम जली। गुंजन बेचारी अपना सा मुंह लेकर मनिका की बात मानकर बर्फ लेकर शिखर की पार्टी में जाती है। अब जूली भी गुंजन का सुंदर रूप देखकर थोड़ा जलने लगती है। अरे सिर्फ हम ही पियेंगे क्या? ये बहन जी कुछ खास है? क्यों ये नहीं पिएगी? जी नहीं मैडम, हम नहीं पीते हैं, प्लीज ये सब मत करिए। पर दोनों लड़कियां गुंजन की साड़ी से लेकर उसके बालों को खींचते हुए उसका मजाक बनाकर हंस रही थी। और हद तो तब हुई जब जूली ने अपनी शराब का गिलास गुंजन के सिर पर खाली कर दिया। शिखर ये देख हंस रहा था। गुंजन वहां खड़ी खड़ी रो रही थी। क्या शिखर गुंजन के आंसू को पहचान पाएगा या फिर वो भी उसकी जिंदगी में कांटे ही बिछाने आया है? देखिए आगे क्या रह। गुंजन के शरीर पर शराब की बूंदें टिप टिप कर लहरा रही थी और गुंजन उतनी ही तेज सुबकियां लेकर रो रही थी।
ये क्या ये क्या कर दिया आप लोगों ने? मेरे खानदान में भी आज तक किसी ने शराब की बूंद तक को हाथ नहीं लगाया और आपने मुझे शराब से ही नहला दिया। अब मैं ये पाप कैसे धोऊँगी कैसे धोऊँगी?
उप्स, ये शायद ज़्यादा हो गया ना हनी? बस करो अब।
और शिखर गुंजन की पीड़ा पहचान जाता है और वो तौलिया उठाकर गुंजन को देता है।
गुंजन जी, आप साफ़ कर लीजिए। मेरे यार लोग दारू पीकर जानवर बन जाते हैं, पर मैं ऐसा नहीं हूँ। I know how to behave with girls. हाँ बस थोड़ा मजाकिया हूँ तो हँसी मज़ाक तो चलता रहता है। <laughs> अरे नलायकों, सोफे पर कूदना बंद करो, मेरा सारा कमरा तहस नहस कर दिए हो।
शिखर देखता है तो जूली डॉली सोफे पर उछल रहे थे, झूम रहे थे। वो दोनों को वहाँ से हटाता है। इनके दोस्त कैसे भी हों, पर शिखर जी ने ये तौलिया देकर अपनी शालीनता को बता दिया है। उसके जोकर दोस्तों की हरकतें देख गुंजन के आँसू सब हल्की हँसी में बदल गए थे। जूली डॉली नशे में झूमकर अब कभी इधर तो कभी उधर जा रही थी। अरे इधर चली, मैं उधर चली, जाने कहा मैं किधर चली, अरे फिसल गई धम। <laughs> और जूली फिसलती है तो उसके हाथ में पकड़ी शराब भी उछलकर गुंजन के चेहरे पर फिर से गिरती है। उप्स, ये मैंने क्या किया, बहन जी तो भीग गई। <laughs>
जूली बस, this is the limit now, अब तुम कुछ ज़्यादा कर रही हो।
ओ हनी, इसके साथ क्या ज़्यादा कर रही हूँ, तुमने जो किया था उसमें तो ज़्यादा ही मज़ा था। वैसे बताऊँ एक बात, यहाँ आने से पहले एक बार तो मेरा मन बैठ गया था कि उसी घर में जा रहे हैं जहाँ ये रह रही है। सोचा कि पता नहीं क्या पता वो इतनी सुंदर या हॉट भाभी टाइप होगी कि मेरा हनी उस पर फिसल गया होगा।
बस बस baby, now you are going off track, लगता है तुमको चढ़ गई है।
गुंजन जूली की बातें सुन रही थी और रो रही थी। Hey honey, let me speak ना, इसे पता तो चले कि आखिर हाउ लकी शी इज़ कि मेरा शिखर इसके यहाँ रह रहा है। वो उस दिन जब कॉल करके तुमने इसे I love you and all कहा था तो एक बार तो मैं भी थोड़ा आउट में आ गई थी कि हाँ ये कहीं मेरा बेबी इस पर फिदा तो नहीं हो गया। <laughs> तुमने इतने प्यार से बात की थी उस दिन, पर now I am very clear कि ऐसी लड़कियाँ कभी तुम्हारे टेस्ट की हो ही नहीं सकती। <laughs> Enjoy the party guys. Gunjan अब जान गई थी कि वह कॉल करने वाला शिखर ही था। एकदम से गुंजन का नज़रिया शिखर के लिए फिर से बदल गया था। उसके चेहरे की हँसी आंसुओं में फिर से बदल गई थी। गुंजन उसके चेहरे की ओर देख रही थी। जैसे जैसे शिखर का चेहरा उसकी निगाहों के सामने घूम रहा था, वैसे वैसे प्रतीक की लातें उसे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। गुंजन फूट फूट कर रोने लगती है। यानी कि वो कॉल करने वाले आप थे? शायद इसीलिए शिक्षा वाली बात मैंने आपको सही बोली थी। क्या मिला आपको वो सब करके? क्या मिला? क्या? और गुंजन भयंकर रोते हुए वहाँ से तेज दौड़कर अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर पड़ जाती है। क्यों क्यों क्यों? अपने तो अपने, कोई भी अजनबी आकर मेरी ज़िंदगी को नर्क बनाने पर क्यों तुल रहा है? ऐसा क्या लिखवा कर आई हूँ मैं अपनी लकीरों में भगवान?
अरे हटो यारो, तुम लोगों ने तो आज मुझे मज़ा ही नहीं करने दिया। Dolly, Julie, come with me.
और सैम डॉली जूली को लेकर जाने लगता है। शिखर अभी भी गुंजन की बातों के बारे में ही सोच रहा था।
हनी, क्या हुआ? बहन जी के बारे में सोच रहे हो? अरे she is just over reacting की दुकान। एक प्रैंक कॉल पर इतना क्या तमाशा करना? उसे बस तुमसे अटेंशन चाहिए और कुछ भी नहीं। चलो बाय ना। जूली शिखर के गाल पर एक किस करके वहाँ से चली जाती है।
एक प्रैंक कॉल पर इतना क्या बिगड़ी है यार ये औरत? ऐसा भी क्या हो गया? इतना ही बुरा लगा होता तो कॉल बैक करके सुनाती ना। अब इतने दिन बाद क्या रिएक्ट कर रही है? पागल औरत। खैर, थक गया रे, अब सोता हूँ।
और उधर शिखर भी सो जाता है। अगली सुबह होती है, शिखर की आँख खुलती है।
हाँ भूख लग गई यार। देखो तो घूमकर घर में क्या चल रहा है।
और शिखर घर में राउंड लगाने लगता है, तभी वह गुंजन के कमरे के पास से गुजरता है। उधर गुंजन की भी आँख खुलती है तो प्रतीक उसके पास बैठा होता है। प्रतीक उसके चेहरे की ओर देखकर मुस्कुराता हुआ उसका चेहरा सहलाता है और उसे किस करता है।
गुड मॉर्निंग माय बेबी आज आग देरी से खुली हम्म? उफ, ये लव बर्ड भी हर तरफ़। ओ माय, सुबह सुबह ही शुरू। अरे गेट तो लगा लो आंटी अंकल। <laughs>
और शिखर वहाँ से हट जाता है।
आप आ गई? कब आए?
वो उठने लगती है, पर प्रतीक उसे उठने से मना करता है।
अरे सोई रहो, इतना काम करती हो, थक जाती हो ना। देखो तो कहीं बुखार तो नहीं है।
और प्रतीक गुंजन की गर्दन छूकर देखता है और अचानक से उसका गला जकड़ लेता है।
अ, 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 प्र, प्र, प्रतीक जी ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़ो मुझे सांस मुझे सांस नहीं आ रही।
तुम अब शराब भी पियोगी बेबी, पार्टी करोगी घर में हाँ? बोलो बेबी, बोलो ना, मुँह से आवाज़ नहीं निकल रही है।
और प्रतीक अपनी चमड़े की बेल्ट निकाल लेता है। शिखर के पार्टी कांड के बाद क्या शिखर ने ही प्रतीक से गलत तरीके से कह दी थी? या प्रतीक जैसा सन की पति बस अपनी पत्नी को पीटने का मौका ही ढूंढ रहा था? जानने के लिए देखते रहिए रंग बदलते रिश्ते केवल love city पर। Thanks for watching.